एक बार फिर से मैंने Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि अब नियोजित शिक्षकों को 15 प्रतिशत वृद्धि का लाभ 1 अप्रैल 2021 से मिलने का पत्र जारी हो चुका है। यानी मूल वेतन में अब 15 प्रतिशत वृद्धि करके नियोजित शिक्षकों का वेतन भुगतान किया जाएगा 1 अप्रैल 2021 से। तो मेरा आज का ये टॉपिक इसी से संबंधित है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि नियोजित शिक्षकों का कितना वेतन होगा, कुल वेतन, मूल वेतन कितना होगा। तो वीडियो को आइए चालू करते हैं। वीडियो को चालू करने से पहले मैंने Niyojit Teacher news 2.0 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन अवश्य दबा दें, नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि शिक्षा विभाग से संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। देखिए, इस इस इसमें दिया हुआ है फर्स्ट में इंडेक्स और बेसिक पे जो अभी आपका मिल रहा है। उसके बाद वन पॉइंट वन फाइव से मल्टीप्लाई करने के बाद, गुना करने के बाद आपका कितना हो रहा है वो है। उसके बाद ये है लेवल और इंडेक्स जो पे मैट्रिक्स चार्ट सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है, लागू किया गया है, उसके अनुसार आपका मूल वेतन कितना होगा। और उसके बाद 31 प्रतिशत डीए का भी पत्र निकल चुका है, तो 31 प्रतिशत डीए पर आपका कुल वेतन कितना होगा। और 4 प्रतिशत आपका एचआरए है, यानी ग्रामीण क्षेत्र के लिए। उसके बाद मेडिकल है, उसके बाद आपको ग्रॉस पे है और ईपीएफ काट के आपके खाते में कितने भुगतान हो गए, ये टोटल अमाउंट आपका हो गया। तो सबसे पहले हम देखते हैं जिनका मूल वेतन अठारह पाँच सौ दस होगा, उनके अठारह पाँच सौ दस में वन पॉइंट वन फाइव से गुना करने पर आपको आएगा इक्कीस हज़ार दो सौ सतासी। लेकिन जब आप लेवल इंडेक्स चार्ट पे मैट्रिक्स को आप देखेंगे तो ये किसी भी चार्ट में आपको दिखाई नहीं मिलेगा। तो ये आपका एक नंबर हो गया इंडेक्स। तो इसके अनुसार एक इंडेक्स में जब आप देखेंगे नए वाले पे मैट्रिक्स चार्ट में, तो उसमें आपको एक नंबर में मिलेगा इक्कीस दो सौ नब्बे। तो इसके अनुसार ये एक चार दो हज़ार इक्कीस से आपका मूल वेतन हो जाएगा इक्कीस दो सौ नब्बे और आपका इकतीस प्रतिशत डी ए पर हो जाएगा छियासठ सौ रुपया।
और आठ सौ बावन रुपया एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, टोटल ग्रॉस पे आपका हो जाएगा उनतीस हज़ार सात सौ बयालीस रुपया। अठारह सौ रुपया ई पी एफ खाट, अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा आपको सत्ताईस नौ सौ सैंतालीस रुपया। वहीं जिनका उन्नीस हज़ार सत्तर मूल वेतन होगा उनका पंद्रह प्रतिशत गुना करने के बाद इक्कीस नौ सौ इकतीस हो जाएगा और लेवल इंडेक्स चार्ट के अनुसार इक्कीस नौ सौ चालीस हो जाएगा और इकतीस प्रतिशत डी ए पर आपका हो जाएगा अड़सठ अड़सठ सौ एक रुपया और आठ सौ अठहत्तर रुपया आपको हो जाएगा एच आर ए, एक हज़ार मेडिकल, तीस हज़ार छः सौ उन्नीस रुपया टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा अट्ठाईस आठ सौ उन्नीस रुपया। वहीं उन्नीस जिसका उन्नीस छः सौ पचास मूल वेतन होगा उनका पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद बाईस पाँच सौ अंठानवे होगा और लेवल इंडेक्स के अनुसार बाईस छः सौ हो जाएगा और आपका इकतीस प्रतिशत डी ए पर सात हज़ार छः रुपया हो जाएगा और नौ सौ चार रुपया आपको एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, इकतीस हज़ार पाँच सौ दस रुपया टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद उनतीस हज़ार सात सौ दस रुपया इनके खाते में क्रेडिट होगा। वहीं बीस हज़ार दो सौ चालीस जिनका मूल वेतन होगा पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद आपको तेईस दो सौ छिहत्तर हो जाएगा और तेईस दो सौ अस्सी पे मैट्रिक्स चार्ट के अनुसार हो जाएगा। इकतीस प्रतिशत डी ए पर आपका बहत्तर सौ सत्रह रुपया हो जाएगा, नौ सौ इकतीस रुपया एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल, टोटल आपका ग्रॉस पे हो जाएगा बत्तीस चार सौ अट्ठाईस रुपया। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा तीस छः सौ अट्ठाईस रुपया। वहीं जिनका बीस आठ सौ पचास होगा, दो हज़ार दस, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह तक जितने भी शिक्षक हैं उनका बीस आठ सौ पचास अभी मूल वेतन है, तो उनके मूल वेतन में पंद्रह प्रतिशत का जब कैलकुलेशन होगा तो उनका आएगा तेईस नौ सौ अठहत्तर। लेकिन पे मैट्रिक्स चार्ट में ये आपको दिखाई नहीं देगा। नए पे मैट्रिक्स चार्ट के अनुसार जब आप पाँच नंबर इंडेक्स में देखेंगे तो तेईस नौ सौ अस्सी है, तो तेईस नौ सौ अस्सी इनका एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से मूल वेतन हो जाएगा। और वहीं आपको इकतीस प्रतिशत डी ए पर आपको चौहत्तर सौ चौंतीस रुपया हो जाएगा, नौ सौ उनसठ रुपया एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, तैंतीस हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपया आपका टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा इकतीस पाँच सौ तिहत्तर रुपया।
वहीं इक्कीस चार सौ अस्सी जिनका मूल वेतन है उनका चौबीस हज़ार सात सौ दो रुपया होगा, लेकिन पे मैट्रिक्स चार्ट के अनुसार आपको चौबीस सात सौ दस होगा और इकतीस प्रतिशत डी ए पर आपको छिहत्तर सौ साठ रुपया, नौ सौ अट्ठासी एच आर ए, एक हज़ार मेडिकल, चौंतीस तीन सौ अंठावन आपको टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। बत्तीस पाँच सौ अंठावन रुपया अठारह सौ ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा। वहीं जिनका आपको बाईस एक सौ तीस मूल वेतन है उनका पच्चीस चार सौ पचास होगा, लेकिन पे मैट्रिक्स के अनुसार आपको पच्चीस चार सौ पचास है, इसलिए इनका मूल वेतन वहीं कैलकुलेशन करने के बाद इक्वल आ रहा है, तो आपको पच्चीस चार सौ पचास आपका मूल वेतन हो जाएगा और अठहत्तर सौ नब्बे आपका एच डी ए हो जाएगा, एक हज़ार अठारह आपको एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, पैंतीस तीन सौ अंठावन आपको टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। अठारह सौ रुपया ई पी एफ काटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट हुआ तैंतीस पाँच सौ अठ अंठावन रुपया। वहीं जिनका मूल वेतन बाईस सात सौ नब्बे होगा उनका छब्बीस दो सौ नब्बे आपको पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद होगा, लेकिन आपको पे मैट्रिक्स चार्ट में छब्बीस दो सौ दस मूल वेतन दिया हुआ है आठ नंबर इंडेक्स में, तो इनका मूल वेतन छब्बीस दो सौ दस हो जाएगा। इक्यासी सौ पच्चीस रुपया इकतीस प्रतिशत डी ए हो गया और एक हज़ार अड़तालीस एच आर ए हो गया, एक हज़ार मेडिकल हो गया, छत्तीस हज़ार तीन सौ तिरासी रुपया आपको टोटल ग्रॉस पे हो गया। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा चौबीस पाँच सौ तिरासी रुपया। वहीं तेईस चार सौ अस्सी है जिनका ये शिक्षा मित्र वाले हैं, इनका तेईस चार सौ अस्सी अभी मूल वेतन है। इनका पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद सत्ताईस हज़ार दो रुपया होगा, लेकिन आपको पे मैट्रिक्स चार्ट में सत्ताईस हज़ार दस है, तो इनका मूल वेतन सत्ताईस हज़ार दस हो जाएगा। तिरासी सौ तिहत्तर रुपया इनका डीए हो जाएगा, एक हज़ार अस्सी आपको एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, टोटल सैंतीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपया आपको टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा। अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा पैंतीस हज़ार छः सौ तिरसठ रुपया। वहीं चौबीस एक सौ नब्बे जिनका है उनका सत्ताईस आठ सौ उन्नीस हो जाएगा, लेकिन आपको पे मैट्रिक्स चार्ट में सत्ताईस आठ सौ बीस है, इसलिए इनका मूल वेतन हो जाएगा सत्ताईस आठ सौ बीस और छियासी सौ चौबीस रुपया आपको डीए हो जाएगा।
ग्यारह सौ तेरह रुपया एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, अड़तीस हज़ार पाँच सौ संतावन हो जाएगा, अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद आपको छत्तीस सात सौ संतावन हो जाएगा। तो ये दो हज़ार तीन में जिनका बहाली हुआ है उनका ये कैलकुलेशन है। लेकिन अब उनका चौबीस एक सौ नब्बे से चौबीस नौ सौ बीस एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से मूल वेतन हो गया है। तो चौबीस नौ सौ बीस के कैलकुलेशन के अनुसार आपको पंद्रह प्रतिशत वृद्धि पर अट्ठाईस छः सौ अंठावन होगा, लेकिन आपको पे मैट्रिक्स चार्ट में अट्ठाईस छः सौ साठ दिया है, इसलिए इनका अट्ठाईस छः सौ साठ मूल वेतन हो जाएगा और डीए हो जाएगा आठ हज़ार आठ सौ पचासी रुपया और ग्यारह सौ छियालीस रुपया एच आर ए, एक हज़ार मेडिकल, उनचालीस हज़ार छः सौ इक्यानवे, अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में आपको क्रेडिट होगा सैंतीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपया। इस तरह इनका ये हो जाएगा चौबीस नौ। वहीं पच्चीस छः सौ सत्तर जिनका मूल वेतन होगा उनका उनतीस पाँच सौ इक्कीस हो जाएगा, लेकिन पे मैट्रिक्स के अनुसार उनतीस पाँच सौ तीस है और इक्यानवे सौ चौवन रुपया आपको डीए हो जाएगा, ग्यारह सौ इक्यासी रुपया आपको एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो जाएगा, चालीस हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपया टोटल वेतन हो जाएगा। इनके खाते में अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद क्रेडिट होगा उनतीस हज़ार उनचालीस हज़ार पैंसठ रुपया। वहीं छब्बीस चार सौ पचास जिनका है उनका तीस हज़ार अठारह हो जाएगा, लेकिन पे मैट्रिक्स के अनुसार तीस हज़ार चार सौ बीस है, तो इनका मूल वेतन ये हो जाएगा तीस हज़ार चार सौ बीस और चौरानवे सौ इकतीस रुपया डी ए, बारह सौ सत्रह रुपया आपको एच आर ए, एक हज़ार मेडिकल, बयालीस हज़ार सड़सठ रुपया टोटल ग्रॉस पे, अठारह सौ रुपया कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा चालीस हज़ार दो सौ सड़सठ रुपया। वहीं आपको सत्ताईस दो सौ पचास जिनका है उनका इकतीस हज़ार तीन सौ अड़तीस होगा, लेकिन पे मैट्रिक्स के अनुसार इकतीस हज़ार तीन सौ चालीस होगा, संतानवे सौ पंद्रह आपका डीए हो जाएगा, बारह सौ चौवन आपको एच आर ए हो जाएगा, एक हज़ार मेडिकल हो गया, तैंतालीस हज़ार तीन सौ नौ रुपया आपको टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा, अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा इकतालीस हज़ार पाँच सौ नौ। वहीं अट्ठाईस हज़ार सत्तर जिनका होगा उनका बत्तीस दो सौ इक्यासी, लेकिन पे मैट्रिक्स के अनुसार आपको बत्तीस नौ सौ इक्यासी हो जाएगा, दस हज़ार दस रुपया आपको डीए हो जाएगा।
बारह सौ बानवे रुपया आपको एच आर ए, एक हज़ार मेडिकल, चौवालीस पाँच सौ बानवे आपका ग्रॉस पे, अठारह सौ रुपया ई पी एफ कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा बयालीस सात सौ बानवे रुपया। तो इस तरह से आप अपना कैलकुलेशन देख सकते हैं। इसमें अगर जो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा तो आप मेरे चैनल पर कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उस समस्या का समाधान करने का प्रयास करूंगा। तब तक के लिए चैनल पर बने रहें, वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।